तस्रीकाल जी, नमस्ते जी, कुकिन मंजी स्टाइल में आपका स्वागत है आज हम आपको जटपट तियार होने वाले बच्चों के लिए healthy snacks बताएंगे जो बच्चों के साथ बड़ों को भी पसंद आएंगे जे बच्चों के टीपिन में भी दिये जा सकते हैं फिलहाल लॉकडाउन में हम मौर्निंग और इवनिंग snacks के तौर बना सकते हैं इसके लिए हमको चाहिए green vegetable जैसे आप देखी रहे हैं शिमला मिर्चोगी, ब्रॉकली और जो भी अगर ये आपके पास vegetables नहीं हैं तो आप प्याज और टमाटर के साथ इसको रस्ती को त्यार कर सकते हैं ब्रेट, एक कटोरी सुजी, थोड़ी सी कालिंगेच, नमक, एक कटोरी मलाई अगर आप मलाई नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप एक कटोरी दहीं भी रख सकते हैं, फोड़ा सा पानी आईए देखते हैं हमारा बेटर के से त्यार होता है सबसे पहले डालेंगे हम सुजी अब हम डालेंगे green vegetables, देखें जो मैंने चॉप करके रखी हुई है एक बात का ध्याम देखेंगे जो वेजिटेबल स्कूप बरीक होनी चाहिए ताकि जो बेटर में अच्छे से मिक्स हो जाए अब डालेंगे इसमें मलाई अब डालेंगे नमक, स्वादन साथ थोड़ी सी काली मिर्च अगर हम लगे के हमारा बेटर जो है वो बहुत ज़रा टाइट हो रहा तो इसमें हम पानी मिक्स करेंगे एक बात का ध्यान रहे हमको इसमें दूद नहीं डालना बेटर ना बहुत पतला होना चाहिए ना बहुत घड़ा होना चाहिए यह हमारा बेटर त्यार हो गया है इसको हम 10 मिनट के लिए रख देंगे यह देखिया हमारा बेटर त्यार हो गया है अब हम इसको ब्रेड के उपर लगाएंगे एक बात का ध्यान दखिए अगर ऐसे अच्छे से सप्रेड हो तो हमारा बेटर बहुत अच्छा है आगर कभी-कभी ये पतला हो जाए तो इसमें हम थोड़ी सी सूजी मिक्स कर सकते हैं, गाड़ा हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हैं, अब इसको अच्छे से लगाके, अब इसके उपर, तवे के उपर हम लगा देंगे, जब तक हमारी ये साइड पक र तो अक्सर मदर्स को जे प्राब्लम रहती है कि बच्चे हमारे वेजिटेबल को सन्ने करते हैं, खुब बच्चे से खुश हो के वेजिटेबल खाएंगे, जब टीफिन में भी आप बच्चों को दे सकते हैं, ये सुबह जल्दी बन जाता है, और पॉष्टिक भी है, आप ब बच्चों को ग्रीन वेजिटेबल्स मिल जाएंगी, बच्चे ब्रेड भी खुश हो के खाते हैं,